हेलो हाय नमस्कार, स्वागत है सभी का SD campus पर। मेरा नाम है प्रशांत। KVS में PRT वैकेंसीज को लेकर और DSSSB में PRT वैकेंसीज को लेकर काफ़ी चीज़ें अब चलने लगी हैं। इलेक्शन के बाद वैसे तो शिक्षक भर्तियों का पूरा सिनेरियो है वो चेंज आपको देखने को मिल ही रहा होगा, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। सभी राज्यों ने कवायद अपनी शुरू कर दी है कि जितने भी शिक्षकों के खाली पद हैं उन्हें जल्दी से जल्दी भरा जाए, क्योंकि इसका जो परिणाम था वो इलेक्शन में भुगतने को मिला था जो भी पार्टीज है उन सबको। ठीक है, अभी क्या है कि KVS में नोटिफिकेशन कुछ दिन पहले आपको देखने को मिला था कि KVS में ट्रांसफर को लेकर और वेकेंट पोस्ट को लेकर एक नोटिस जारी किया गया था, जिसमें पूछा गया था उस नोटिस के माध्यम से कि किस स्कूल में कितने पद खाली हैं और किस पोस्ट के लिए कितने पद खाली हैं आफ्टर the transfer. ये चीज इसलिए की गई थी जिससे कि पता लगे, अंतिम में पता लग पाए, एक अंतिम प्रारूप ये तय हो पाए कि आखिर कितनी पोस्ट वेकेंट है जिन पर भर्तियां निकाली जा सके KVS के द्वारा। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि KVS की वैकेंसी कब आ सकती हैं और आप उसकी तैयारी कैसे करें, प्लस उसके साथ ही साथ क्या KVS का हमें इंतजार करना चाहिए या उससे पहले हमें कौन सी भर्ती देखने को मिल सकती है। ठीक है, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आपने बीएड बीटीसी कुछ भी किया हुआ है और आप एक शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। देखो, मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ KVS की ऑफिशियल वेबसाइट, पहले मैं आपको दिखाता हूँ। यह है KVS की ऑफिशियल वेबसाइट। ठीक है, इस पर जब आप जाओगे तो आपको एक नोटिस देखने को यहाँ पे मिलेगा, tentative vacancies for annual transfer 2024, जो कि नोटिस जारी किया गया है 11/6/2024 को। इसे जब आप देखोगे तो यहाँ पे ना पूरा टेंटेटिव वैकेंसीज, हालांकि ये पूरा आपने देख ही लिया होगा, थोड़ा पुराना है, ठीक है, 11 के आसपास का, 11 जून के आसपास का ये नोटिस है। तो इसमें पूरा टेंटेटिव वैकेंसीज के बारे में पूछ लिया गया है कि कहां पर कितने पद रिक्त हैं ट्रांसफर के लिए। ठीक है, इसके बाद कितने रिक्त पद खाली हो जाएं, कितने रिक्त पद हो जाएंगे, कितने पोस्ट वैकेंट हो जाएंगे आफ्टर the transfer, ये सब पूरे डिटेल यहाँ से जुटा लिया गया है। जब आप इसे पूरा पढ़ोगे तो स्कूल वाइज पूरा है, यहाँ पे पूरा पीडीएफ 540 पेज का है, तो वो पढ़ना संभव नहीं है एक छोटी सी इस वीडियो में। लेकिन मैं यहाँ इतना बता देता हूँ कि पूरा रिक्त पदों का जो पूरा ब्यौरा है वो पूरा जुटा लिया गया है इस नोटिस के माध्यम से KVS संगठन के द्वारा। ये पूरा ब्यौरा यानी डिटेल्स जुटा ली गई है, रिक्त पदों की डिटेल जुटा ली गई है। ठीक है, आप यहाँ पे देखोगे कि आगरा के किस स्कूल में कितने पद खाली है, आ, किस पोस्ट के खाली है, टीजीटी के हैं, असिस्टेंट टीचर के हैं, असिस्टेंट हेड मास्टर के हैं, हिंदी ट्रांसलेटर के हैं, तो ये सारी डिटेल आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। सार ये है, कंक्लूजन इसका ये है पीडीएफ का कि ये पोस्ट वेकेंट आपके जितने भी हैं उनका पूरा डिटेल जुटा लिया गया है। अब नोटिफिकेशन इसका कब आ सकता है, कब इसकी सूचना जो है वो जारी की जा सकती है, तो देखो यहाँ पे पूरी संभावना जो जुटाई जा रही है KVS के लिए, तो KVS की जो पूरी संभावना जो अभी जो हलचलें चल रही है उसे देखते हुए जो एक पॉसिबिलिटी बन रही है वो दिसंबर तक बन रही है कि दिसंबर तक नोटिफिकेशन जो है आपको PRT, TGT और PGT, PRT, TGT और PGT, क्योंकि ये जो पीडीएफ आप देखोगे इस नोटिस में आपको तीनों पदों के तीनों पोस्ट के लिए जो वेकेंट पोस्ट हैं, जो वेकेंट जगह है, जिस स्कूल में कितनी, कितने पद खाली हैं, तो तीनों के लिए आपको देखने को मिलेंगे। प्राइमरी टीचर के लिए भी हैं, टीजीटी के लिए है, PGT के लिए भी हैं, और इसके साथ ही साथ नॉन एकेडमिक वाले भी हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एकेडमिक वाले हैं, सिर्फ टीचर वाले भी हैं, नॉन एकेडमिक वाली काफी पोस्ट इसमें देखने को खाली मिल रही हैं। ठीक है, तो वैकेंसीज अगर आएंगी तो PRT, TGT, PGT के साथ साथ नॉन एकेडमिक पोस्ट पर भी वैकेंसीज आपको देखने को मिलेंगी। ठीक है, बिना पढ़ाने वाले पदों पर, जैसे ट्रांसलेटर हुआ, स्टेनोग्राफर हुआ, ठीक है, जैसे प्रिंसिपल, वाइस प्रिंसिपल, इनकी पोस्ट आती है, तो ये आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, क्या इस बार कोई बदलाव देखने को मिलेगा KVS में? तो इसका उत्तर जो है वो है भैया ना के बराबर चांस इसके हैं कि KVS के जो प्रोसेस रहेगा, प्रोसेस ये रिक्रूटमेंट का, रिक्रूटमेंट का यानी भर्ती प्रक्रिया का, तो भर्ती प्रक्रिया में जो बदलाव है इसके चांस जो है बहुत ही ना के बराबर हैं। जो भर्ती प्रक्रिया जिस प्रोसेस के साथ अभी कुछ दिन पहले 2022 में जो संपन्न हुई थी, तो हालांकि वो 2023 में संपन्न हो पाई है पूरे, तो जो भर्ती प्रक्रिया 2022 वाले नोटिफिकेशन में जो थी, तो संभावना वही है कि वही बना रहेगा, उसमें हमें कोई बदलाव देखने को नहीं मिलेगा। अब क्या हमें KVS का इंतजार करना चाहिए? तो इसका आंसर है बिल्कुल नहीं, क्योंकि उससे पहले आपको हो सकता है DSSSB PRT का नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाए। इसकी प्रबल संभावना सितंबर अक्टूबर तक है, क्योंकि देखो अभी क्या है, आप देखोगे कि DSSSB ने अपना अभी एग्जाम कैलेंडर जारी किया था और एग्जाम कैलेंडर के माध्यम से ये पूरा हमें पता लग गया था कि उसके जुलाई के बाद कोई भी टीचिंग वाले पदों के लिए कोई भी एग्जाम नहीं है अभी DSSSB के एग्जाम कैलेंडर में। यानी अब बचता है हमारा PGT खत्म हो जाएगा जुलाई में, PGT के एग्जाम हो जाएंगे और स्पेशल एजुकेशन टीचर वाले भी एग्जाम हो जाएंगे। अब बचता है TGT और ये PRT यानी प्राइमरी टीचर वाला। तो प्राइमरी टीचर का जो नोटिफिकेशन है उसकी संभावना सितंबर अक्टूबर तक है और इससे पहले कई हलचलें तेज हो चुकी हैं, कई बार डिटेल जुटाई जा चुकी है, कई बार डिटेल मांगी जा चुकी है, रिक्त पदों का ब्यौरा जुटाया जा चुका है DSSSB के द्वारा। तो अब इसमें मुझे नहीं लगता कि कोई ज्यादा देरी इसमें होगी। जो कुछ भी चल रहा है बस वही है, एक महीने दो महीने की कहानी है, महीने दो महीने में ये सारी चीजें आपको क्लियरली दिखाई देने लगेंगी, एकदम विजन क्लियर हो जाएगा कि हाँ DSSSB अक्टूबर नवंबर में आएगा या नहीं आएगा। संभावना तो यही है कि आने के चांस ज्यादा है, बाकी तो देखो भगवान ही, भगवान ही मालिक है, क्योंकि भर्तियों का भारत में बस क्या ही कर सकता है भाई, जो है वो है ही है। अब DSSSB PRT की तैयारी कैसे करें, क्या करना है आपको, देखो इसके दो पार्ट होते हैं। DSSSB PRT paper जब आप देखोगे तो इसमें दो पार्ट में पेपर होता है, पार्ट ए और पार्ट बी। पार्ट ए में पांच सब्जेक्ट होते हैं आपके, हिंदी, इंग्लिश, मैथ, रीजनिंग और जीके, जीएस, करंट अफेयर भी इसमें शामिल हो जाता है। और ये सभी 20 20 20 20 नंबर के होते हैं। पांचों सब्जेक्ट जो है ना वो 100 नंबर के हो जाते हैं, यानी पार्ट ए जो है वो 100 नंबर का हो जाता है। वही पार्ट बी जो है यानी दूसरा पार्ट जो है वो टीचिंग एप्टीट्यूड होता है, जिसमें आपका टीचिंग स्किल्स हुआ, जिसमें आपका चाइल्ड डेवलपमेंट हुआ, पेडागॉजी हुआ, ये सभी चीजें शामिल होती हैं। तो ये 100 नंबर का टीचिंग एप्टीट्यूड होता है आपका, और ये पार्ट ए और पार्ट बी दोनों मिलाकर हो जाता है पेपर आपका पूरा 200 नंबर का। 0.25 की इसमें नेगेटिव मार्किंग होती है और 2 घंटे का आपको समय दिया जाता है।
इस पर आप फंडामेंट फंडामेंटली काम करिए, हिंदी है, इंग्लिश है, है ना, ये तो ऐसे सब्जेक्ट है कि जहां आपके 20 में से 18 नंबर से कम नहीं आने चाहिए, तभी आपका काम चल पाएगा। बाकी यहीं अगर आप मात खा गए हिंदी और इंग्लिश में तो फिर काम मतलब कैसे ही चलेगा। पार्ट ए में एक अच्छा स्कोर करना, 80 के आसपास का स्कोर करना बेहद जरूरी है, ठीक है, तभी आप पार्ट बी में अगर 50-60 का स्कोर कर पाओगे तो आप सेफ खेल पाओगे, कहने का मतलब यह है। पार्ट बी की अगर हम बात करें तो पार्ट बी में टीचिंग एप्टीट्यूड आपका आता है। आप इसमें कितना भी प्रयास कर लोगे, कितना भी प्रयास कर लोगे, फिर भी आप इसमें 80 से ज्यादा नंबर तो नहीं ला पाओगे। हाँ, कोई बहुत ज्यादा टॉपर है, किसी के आ जाएंगे 90-95 तो एक बहुत बड़ी बात है, लेकिन सबके तो प्राय एक एवरेज के नहीं आते हैं, मतलब एक एवरेज स्टूडेंट या एक सभी का एक एवरेज निकाला जाए तो 80-85 नंबर लाना पार्ट बी में थोड़ा सा टफ है, क्योंकि टाइम की भी थोड़ी कमी होती है और पेडागॉजिकली जो क्वेश्चन होते हैं थोड़े बड़े भी होते हैं, मतलब उनमें थोड़ा लैंग्वेज भी ज़्यादा लिखी होती है, तो थोड़ा टाइम भी मैनेज करके चलना पड़ता है। और यहाँ पे मैथ और रीजनिंग जो है ना वो ज़्यादा टाइम ले लेता है। अगर किसी का टाइम मैनेजमेंट स्किल अच्छा है तो यहाँ पे टाइम बचा लेगा, नहीं तो फिर टाइम यहाँ पे निकल जाएगा, तो फिर पार्ट बी के लिए टाइम कम बचेगा। हालांकि इसके लिए टाइम बचा के आपको रखना ही है, पूरे 100 नंबर का खेल है यहाँ पे। अगर इसके लिए टाइम नहीं बचाया तो फिर 100 नंबर में मतलब मात खाना एक बहुत बड़ी बात हो जाएगी। तो ये पूरा part sorry D double S C P R T का ये पूरा पेपर होता है, ऐसे आप तैयारी कर सकते हो। दूसरा ये है कि मैं पार्ट बी के लिए रोजाना 3 बजे क्लास चला रहा हूं, तो आप रोजाना जुड़िए इसी चैनल पर, जिसमें मैं आपको डी डबल एस बी के पी वाई क्यूज कराता हूं। मैं आपको एश्योर करता हूं, आश्वासन देता हूं, उस क्लास में जो मैं कंटेंट करा रहा हूं वो कंटेंट आपको पूरे यूट्यूब पर देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि उस उस वो कंटेंट जो है वो रिसर्च के बाद लेकर आता हूँ। आपको पता होगा SD Campus पब्लिकेशन भी है, SD Campus की किताबें भी आप ले सकते हो, वीडियो के मैं एक डिस्क्रिप्शन में लिंक भी होगा, वहां से डी डबल एस बी की बुक्स भी आप ले सकते हो, ठीक है। तो वो कंटेंट जो लेकर आ रहा हूं मैं ये 3 बजे वाली क्लास में, एकदम फ्रेश कंटेंट और एकदम रिलेवेंट कंटेंट है डी डबल एस बी के लिए, और उसका जो लेवल है वो भी D double S B P R T वाला ही लेवल है, तो वो क्लास आप जरूर ज्वाइन करो। ये मैंने पूरी जानकारी आपको दी है। अगर आपका इसमें कोई सुझाव है, आपको कोई कुछ पूछना है, कोई कोई और जानकारी चाहिए, तो आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करिए। बाकी जुड़े रहिए SD Campus के साथ, मुलाकात करेंगे क्लास में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद एंड थैंक यू.